तो दोस्तों, once again welcome back on career couch with Shubhankar. देखते ही देखते दोस्तों हम आ गए 2021 के अंत पे। कितने सारे एपिसोड्स, कितनी बार आप लोगों से वार्तालाप, कितनी बार ऐसे ऐसे गेस्ट को बुलाए गए जिनके माध्यम से हमने आप तक पहुंचाए करियर के वो ऑप्शंस जिसके बारे में शायद हम लोग को बहुत ज्यादा मालूमात नहीं थे। हमारे गेस्ट भी जो आए उन्होंने अपनी तरफ से पुरजोर कोशिश किया कि आपको समझा सकें, आपको बता सकें कि आगे चाहे चुनौतियां जैसे भी हों, लेकिन अगर हम ऑर्गेनाइज्ड हों, अगर हम एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन बनाने के काबिल हों, तो फिर हमें कोई दिक्कत नहीं होगी अपना फ्यूचर तय करने के लिए। दोस्तों, करियर काउच जैसे जो कार्यक्रम होते हैं उसका मेन उद्देश्य यही होता है कि आप लोगों तक हम सही गाइडेंस पहुंचाएं। बात सिर्फ करियर की तब आती है जब हम मनोविज्ञान से लेके एक अच्छा स्वास्थ्य को हम सम्मिलित करते हुए चलते हैं। बिना प्रॉपर साइकोलॉजी के और बिना अच्छे हेल्थ के आप कुछ नहीं पा सकते। इसीलिए हम लोगों ने समय पे समय हमने डॉक्टर्स को इनवाइट किया, हमने साइकोलॉजिस्ट को इनवाइट किया और उनसे जाना कि एक स्वस्थ मस्तिष्क को स्वस्थ शरीर में हम कैसे रख सकें। तो दोस्तों, आज जब हम इस साल के अंतिम एपिसोड पर आए हैं तो आज हम करेंगे कुछ रिवीजन वर्क। जी हाँ, बहुत जरूरी होता है रिवीजन। तो जैसे कि माँ-बाप हम लोग से बार-बार कहते हैं एग्जामिनेशन सामने आने वाला है, प्लीज रिवाइज करो। तो आज हम करेंगे कुछ रिवीजन, यानी हम चलेंगे अपने पास्ट में, इस साल के शुरुआत में, जहां से हमने इस कार्यक्रम को शुरुआत किया, हमने क्या सोच के इस कार्यक्रम को बनाया, हम कितनी बार आपके सामने आए और किस प्रकार से हम एक के बाद एक मुद्दा आप तक उठाते गए। तो दोस्तों, अगर हमें ये डिस्कस करना है अपने ही कार्यक्रम को लेके कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य कैसा था और इस कार्यक्रम का भविष्य कैसा होगा, तो हमारे साथ किसी ऐसे को लेना पड़ेगा जो कि इस कार्यक्रम से शुरू से जुड़ा हुआ है। तो इसलिए आज हम स्टूडियो में बात करेंगे अपने ही सहयोगी, हमारी programme coordinator and programme co director Shimul Basuray से। तो शिमुल, जब हम लोगों ने कार्यक्रम की शुरुआत की थी, हम लोग सोच रहे थे कि आखिर जब हम करियर टॉक करेंगे, करियर टॉक शो एक हम लोग बना रहे हैं, तो मैं तो यही सोच रहा था कि उस समय मेरे दिमाग में जो चल रहा था वो ये था कि एक ऐसा टॉक शो होगा जिस विषय में, क्योंकि चारों तरफ politics और अन्य पॉलिसीज के बारे में, सरकारी पॉलिसीज के बारे में सब लोग बात करते हैं, लेकिन एक प्रॉपर करियर टॉक शो नहीं मिल पाता है। तो हम लोगों ने इस उद्देश्य के साथ करियर टॉक शो शुरू किया था और इतने सारे एपिसोड्स हम लोग पार करके आ रहे हैं और अब धीमे धीमे 2022 को, 2021 का अंतिम एपिसोड है आज। आज आपसे हम जानना चाहेंगे, कार्यक्रम के हम शुरुआत में चलते हैं तो जिस दिन हम बैठ के हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि एक टॉक शो लाना है, करियर बेस्ड हो, स्टूडेंट्स इंटरेक्टिव हो, आपके मन में क्या चल रहा था? ये टॉक शो कैसा होना चाहिए, वो प्लान क्या था?
वेल uh, शुभांकर uh, जी, मेरे लिए सही में ये एक बहुत नॉस्टैल्जिक एपिसोड uh, होगा ज़रूर आपके लिए भी। बट uh, अगर मैं uh, पूरे साल भर के शुरुआत से स्टार्ट करूँ तो जब हम लोगों ने डिस्कशन स्टार्ट किया था तो uh, हमारे मन में एक ही उद्देश्य था कि बच्चों को सही गाइडेंस मिले। मैं बाय प्रोफेशन एक करियर काउंसलर हूँ, एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ और मैं बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में हमेशा जाती हूँ, बच्चों के साथ बात करती हूँ। तो मुझे पता है कि बच्चों के मन में क्या चलता है, उनको जितना भी गाइडेंस दूँ लेकिन कभी वो क्लियर नहीं हो पाता है। तो इसीलिए हमारे शो का यही उद्देश्य था कि हम लोग बच्चों के साथ कनेक्ट बजे रखें, हम लोग कंटिन्यूअसली बच्चों के साथ टच रखें। तो इसी के लिए हम लोग खाली शो नहीं, हम लोग बच्चों के पास भी जाते हैं, हम स्कूल्स में जाते हैं एंड नाइन टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों से हम बातचीत करते हैं।
जी, जी। जी। जी।
हम लोगों ने पेरेंट्स के साथ भी बातचीत की, तो हमें पता है कि बच्चे और पेरेंट्स दोनों में कहाँ पे गैप है।
पूरे साल जो हम लोगों ने एक के बाद एक कॉलेजेस विजिट किया, जहाँ जहाँ हम लोग गए, बच्चों से जब हमने इंटरेक्ट किया तो पाया कि ऐसे कई डाउट्स हैं जो बच्चे जो हैं अपने माता-पिता के साथ खुल के डिस्कस नहीं कर रहे हैं। और इस वजह से होता क्या है, माता-पिता भी कहीं ना कहीं समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि करियर डिसीजन लेते वक्त माता-पिता का रोल बहुत बड़ा होता है। बच्चे आज भी, स्पेशली जब हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं, आज भी उतने खुले तौर पर अपना करियर डिसीजन नहीं ले पाते हैं। वो डर उनके अंदर रहता है कहीं ये डिसीजन गलत ना हो जाए। माता-पिता का रोल उस समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। होता यह है कि माता-पिता अगर खुद अपने लाइन में सक्सेसफुल होते हैं तो वो अपने बच्चों को भी उसी में ढालना चाहते हैं। एक सक्सेसफुल आईएएस चाहता है कि उनका बच्चा भी आईएएस बने, एक सक्सेसफुल डॉक्टर चाहता है कि उनका बच्चा डॉक्टर बने। जो प्रोफेशन की कंटिन्यूटी है ये वो जबरदस्ती अपने बच्चे पर ढालना चाहते हैं। हो सकता है उनका बच्चा उसके लिए तैयार ना हो।
और ये बातें हम लोगों ने कई साइकोलॉजिस्ट से भी डिस्कस की, डॉक्टर से डिस्कस की, कई लोगों से चर्चा किया। क्या लगता है इसका समाधान कुछ निकल पाया क्या?
एक्चुअली जो मेरा एक्सपीरियंस कहलाता है, आपने बिल्कुल ये सही बोला कि डॉक्टर चाहते कि उनका बेटा डॉक्टर बने, आईएएस का बच्चा भी आईएएस बने, बट बहुत सारी जगह पे ये होता है कि पेरेंट्स को सबसे पहले यही नहीं पता कि उनका बच्चा क्या चाहता है, इस तरीके से वो बात ही नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहले as a parent I think हम लोग हर बार यही बोलते रहते हैं कि बच्चों के साथ दूरी मत बनाइए, बच्चों के साथ बात करें। सबसे पहले तो हम लोग जो करते हैं, हम लोग बच्चों की साइकोमेट्रिक एनालिसिस चेक करते हैं कि बच्चों के जो एलिजिबिलिटी है, क्या कैपेबिलिटी क्या है उनका, क्या कर सकते हैं वो। फिर दूसरी चीज़ ये होती है कि जहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं है, जैसे जो मुझे बहुत सारे प्रॉब्लम्स ये नज़र आया है कि इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में जाना चाहता है बच्चा, और सलाह उनको वो दे रहे जो खुद एक कंप्यूटर इंजीनियर नहीं है।
<laughs>
तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम ये आता है कि जब हम बच्चों से पूछते हैं कि बेटा आपने बड़ों से बात की है तो मतलब आपको कंप्यूटर इंजीनियर बनना है, हाँ हाँ मेरे भाई ने जो है यही बोला है। तो हम पूछते हैं कि आपके भाई क्या करते हैं, तो वो बोलते हैं नहीं नहीं वो तो बैंक में है। तो एग्जैक्टली, तो करेक्ट, आप सबसे पहले तो देखिए कि आपको क्या करना है।
जी।
हम बार-बार इससे पहले भी बोल चुके हैं कि पहले एक रूट मैप जैसे होता है ना, एक बिल्डिंग जब बनता है तो एक स्ट्रक्चर बनता है। तो सबसे पहले आप बच्चे के साथ बैठिए और उससे डिस्कस करिए कि उसको बनना क्या है। फिर उसके बाद वो ऐसा भी नहीं है कि वो अगर बोलता है कि अ, मुझे जो है फुटबॉलर बनना है, लेकिन वो इतना जो है, है उसकी फिजिकल फिटनेस इतना है नहीं, तो ऐसा भी नहीं है। तो इससे आपको बस एग्जैक्टली एंड गाइड गाइड भी उनसे करिए, करवाइए जो उस फील्ड में प्रॉपर एक्सपीरियंस्ड हो।
तब उनको गाइड करना चाहिए, तभी वो उस समय गाइडेंस वाली इंटरेक्शन। जी बिल्कुल सही बात है,
तो इसीलिए जो है सबसे पहले बच्चों के साथ देखिए कि उनको क्या एलिजिबिलिटी क्या है, उनकी कैपेबिलिटी क्या है, and then you can plan your career.
सही बात है।
सबसे पहले जो हमारा एपिसोड जब स्टार्ट हुआ था तब हमारी फर्स्ट गेस्ट थी doctor Amrita Das, who is a famous career counsellor.
ji. <laughs> Ji.
And I think अगर मैं वो एपिसोड याद करूँ तो मेरे लिए याददाश्त इसलिए है क्योंकि हमारे पास बहुत सारे कॉलर्स, स्टूडेंट कॉलर्स थे जिन्होंने अपने करियर के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे थे।
जी। जी जी।
सो आई थिंक एक करियर काउंसलर क्या होता है, जब हम बीमार होते हैं तब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे जो है करियर को लेके करियर काउंसलर के पास इतना गाइडेंस ही नहीं लिया जाता है, जबकि they are the expert.
Right.
So I definitely ask you कि आपका क्या राय है इसमें कि हम लोग क्या करियर काउंसलर के पास स्टूडेंट्स को लेके जाते हैं, क्या आपका क्या विचार है इसमें?
शिमुल, बहुत सही बात आपने कही कि कहीं ना कहीं करियर काउंसलर्स का जो रोल है वो आज के दिन में अभी भी लोग अभी उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। जो डिसीजंस होते हैं वो आज भी घर के डिनर टेबल पे ज़्यादा होता है, ना कि किसी प्रोफेशनल टेबल पर। जबकि मुझे ये महसूस होता है, इतने सारे एक्सपर्ट्स हम लोगों ने बातचीत की, उनको लाए, वहाँ उनसे विचार विमर्श किया और कहीं ना कहीं लगा कि एक्सपर्ट गाइडेंस की बहुत सख्त कमी है। जो कॉलेजेस होते हैं वो अपने यहाँ पे सेशंस तो कराते हैं, लेकिन जब सेशंस ग्रुप में होती है ना तो बच्चों को वन टू वन इंटरेक्शन करने का मौका नहीं मिल पाता है।
नहीं मिल पाता।
तो अब अगर हम ही कहीं सेशंस में गए, हम लोग कई कॉलेजेस में गए, ji ji exactly, लेकिन हर कोई नहीं कर पाता है।
एग्जैक्टली। कुछ बच्चे होते हैं जो वोकल होते हैं, they come forward and ask, but हर कोई नहीं कर पाता है।
और ये एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि जब ग्रुप सेशंस होते हैं तो ग्रुप सेशंस में डिपेंड करता है, जैसे आपने कहा कि बच्चे का अंदर जो एक्सप्रेशन करने की जो क्षमता है वो कितनी है। अगर नहीं है तो बच्चा कतराता है, घबराता है, पीछे रह जाता है, अपने आपसी में बात करने लगेगा, डिस्ट्रैक्ट करेगा। वन टू वन सेशंस को अरेंज करना बहुत अनिवार्य है और मुझे लगता है कि इस समय कॉलेजेस को ये बढ़ चढ़ के करना चाहिए। और जब आप वन टू वन सेशन करें, मैं ये दरख्वास्त करूंगा इस चैनल के माध्यम से कि मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पेरेंट्स को भी इन्वॉल्व करना चाहिए। There should be one consultant, the student and the parent. ये जो ट्रायो जब होगा तब पता चलता है कि एक्चुअली बच्चा पेरेंट मिला के वो माहौल क्या बन रहा है उनके घर पे, कौन सा करियर एग्जैक्टली उनको सूट करने वाला है। नहीं तो होता यह है बच्चा अपनी दौड़ दौड़ता रहता है, माता पिता का अपना प्रेशर रहता है, और इस वजह से अनफॉर्चुनेटली जो बहुत काबिल बच्चे भी होते हैं वो भी पीछे रह जाते हैं। तो शिमुल, जब आपने अमृता दास जी की बात ही की और हम लोग ये careercounseling की बार बार बात कर रहे हैं, हम लोग इतने इंटरेक्टिव सेशंस ले चुके हैं, कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता कि जो कॉलेजेस हैं आज भी जो बुकिश नॉलेज है वो ज़्यादा है, और बुकिश नॉलेज के ऊपर आके बच्चे अभी भी जो इंफॉर्मेशंस उनको ऑनलाइन सर्च करना चाहिए, वो जो इंफॉर्मेशंस उनकी उनके रिक्वायर्ड हैं आगे करियर बनाने के लिए, तो वो कहीं ना कहीं लैक कर जाता है। वो जो आपने रूट मैप वाली बात की, तो रूट मैप प्रॉपर नहीं बन पा रहा, वो कहीं ना कहीं गलियों से घूमता हुआ कहीं और निकल जाता है। तो इसका समाधान कहीं हम लोगों ने निकाल पाए क्या?
एक्चुअली मैं आपको बताऊं, हम लोग इतने सारे प्रिंसिपल्स को हमारे शो में इनवाइट किए हैं, उसमें से कुछ अगर मैं प्रिंसिपल्स की बात करूं तो हमें बहुत इंटरेस्टिंग से फैक्ट्स मिले। फॉर एग्जांपल, मुझे याद है जब माला मैम आई थी हमारे शो में, हाँ जी, माला मैम आई थी, who is the principal of Horner college.
माला मेहरा जी, जी जी जी,
So उनके स्कूल में बहुत अच्छे से ये ऑनलाइन क्लासेस एंड किस तरीके से ऑनलाइन बच्चे पढ़ाई करें, रिसर्च करें, उन्होंने बहुत अच्छी हमें इन्फॉर्मेशन दी है।
सही बात है।
सो आई थिंक स्कूल्स में ये हो रहा है आजकल, डेफिनेटली हो रहा है, एंड घर पे भी थोड़ा सा अगर इसको और पेरेंट्स भी बैठे। प्रॉब्लम क्या है ना शुभांकर जी, जब एक डेली बिजी रूटीन होता है और उसके बाद जैसे कि आपने बोला कि डिनर पे चर्चा, तो डिनर पे भी अगर चर्चा हो रहा है, उसको प्रॉपर तरीके से अगर पेरेंट्स थोड़ा सा भी बच्चों के साथ टाइम दे दे, तो आई थिंक बहुत अच्छा एक निष्कर्ष निकल सकता है।
सही बात की।
बस इतनी सी चीज़ है कि बच्चों के साथ टाइम निकालिए एंड डिस्कस करिए।
अच्छा शिमुल, एक चीज और है, मैं अगर गलत नहीं हूं तो हम लोग जब बात करते हैं तो जितनी करियर की बात शुरुआत होती है वो हमेशा शुरुआत होती है after twelfth. But what are what about the students जो कि बिल्कुल प्रिपरेटरी में रहते हैं? वो जो बच्चा बिल्कुल नवजात बच्चा एकदम से घर के बाहर पहली बार पांव रखता है और किसी एक क्रेच में या प्रिपरेटरी स्कूल में वो पहली बार पांव रखता है, क्योंकि आप भी एक प्रिपरेटरी स्कूल चला रही हैं तो मुझे एकदम से याद आया। तो आ, क्या लगता है कितना इंपॉर्टेंट है प्रिपरेटरी स्कूल लाइफ में?
मेरे लिए तो सबसे मज़ेदार टॉपिक है ये, because uh, मेरा पैशन है बच्चों के साथ इंटरेक्ट uh, करना। एक्चुअली पता है क्या है कि जो फॉर्मेटिव ईयर्स है ना, वो बच्चों के एकदम स्टार्ट ही हो जाते हैं two and half years three years से।
जी।
हमें लगता है कि ये तो बहुत छोटे हैं, बट वो जो घर में चल रहा है ना, वो उसको एब्जॉर्व कर रहे हैं एंड सब कुछ उसके दिमाग में आ रहा है। तो इसीलिए एक स्कूल में, प्रिपरेटरी स्कूल में एक बहुत अच्छा एक जो एक्टिविटी होता है वो है सर्कल टाइम। तो सर्कल टाइम में स्कूल को, स्कूल के जो टीचर्स हैं ना, उनको घर का माहौल पूरा पता चल जाता है, बिकॉज एक बिकॉज एक बच्चा आके हर एक चीज़ शेयर करता है।
जी। <laughs>
तो अगर पेरेंट्स को लगता है,
बिल्कुल। आज मम्मी पापा में लड़ाई हुई है, <laughs> आज जो है पापा डांट खा के ऑफिस गए।
हाँ जी, मम्मी मम्मी ने पापा को क्या बोला, पापा को कितनी डांट पड़ी, सब कुछ पता चल जाता है टीचर्स को।
<laughs> जी जी।
तो बच्चों को बिल्कुल छोटा मत समझे, बच्चे जो है बचपन से ही अच्छ exactly, they are the best observers and I think preparatory school एक अच्छी नींव रखने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पेरेंट्स को ये लगता है कि अरे नहीं नहीं, डायरेक्ट सोशल एक, एकदम फॉर्मल स्कूल में डालते हैं, but it's not the correct thing.
They are the best observers.
जब बच्चा एक प्रिपरेटरी स्कूल से अपना स्टार्ट करेगा स्कूल लाइफ, तो उसको मैनर्स समझ में आएगा। सबसे ज़्यादा आप अगर किसी भी घर में जाते हैं जहाँ पे एक दो ढाई साल का बच्चा है, सबसे पहले तो उसकी मैनर्स नहीं समझ में आते। बच्चे पेरेंट्स जो है परेशान हो जाते हैं कि जब गेस्ट आ रहे हैं आपके घर में तो उनको सोफे में बैठने की भी एटिकेट्स नहीं है, बात करने का एटिकेट्स नहीं है।
हाँ, सही बात है।
अगर आप आपके सामने गेस्ट को चाय परोसा जा रहा है, बिस्किट परोसा जा रहा है, तो बच्चे आके उसको टच करते हैं। तो I think preparatory schools are the best way जहाँ पे आप अपने बच्चे को जो है एडमिशन के साथ साथ जो है एक अच्छी फॉर्मल स्कूल के लिए प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं।
तैयार करता है, उनको आदत भी बन पाती है कि किसी स्कूल में आगे जाते हैं।
हाँ जी,
मुझे याद है ऋचा खन्ना जी से बात हो रही थी जो कि वरदान इंटरनेशनल स्कूल की प्रिंसिपल है,
Vardaan international academy, yes,
Vardaan international academy, I am sorry. So Richa ji ने इस बात को कहा था कि एक बच्चा जो पॉलिश हो के आता है और एक बच्चे को जो शुरू से पॉलिश करना पड़ता है।
शुरू से पॉलिश कर।
आप नर्सरी में एक फ्रेश बच्चा आता है और वो आके स्कूल के माहौल में घुल नहीं पाता और अचानक बहुत बड़ी भीड़ का सामना करता है, बच्चा और घबरा जाता है।
सबसे पहली बात तो बच्चों को बैठना ही नहीं आता है।
सही बात है। तो ये जो है हर कोई स्कूल भी आजकल चाहता है कि पॉलिश्ड बच्चा मिले, तो उनके ऊपर थोड़ा सा मेहनत जो है उनको कम करना पड़ता है। वो सीधे सीधे वो फोकस कर पाते हैं कि बच्चे की स्टडीज़ के ऊपर, रादर देन बच्चे को पहले पॉलिश करके उसको पहले माहौल में ढालें। बच्चा अचानक भीड़ देखता है घर में तो दो तीन लोगों के साथ रहता है, बाहर आके भीड़ का जिस जब सामना करता है तो बच्चा घबरा जाता है। इसीलिए ज़्यादातर बच्चे रोते हैं, माता पिता को छोड़ के जाने नहीं देते। माता पिता गेट पे खड़े हुए हैं, ग्रिल पर, हम सबने वो चीज़ किया है। बच्चा जब पहली बार जाता है रोता है तो किसी की इच्छा नहीं होती कि घर जा सके, वो ग्रिल पकड़ के माता पिता खड़े रहते हैं until unless you have to push them off. तो ये एक चीज़ है। लेकिन शिमुल, जब हम लोग बात करते हैं प्रिपरेटरी स्कूल्स और इधर से निकल के जब बच्चे जब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आता है एक और समस्या जो आ, मैं अगर बात करूं क्लास वन से लेके क्लास थ्री तक की, जब बच्चा बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं होता। कुछ बच्चे होते हैं जो हाइपर एक्टिव होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो उस हाइपर एक्टिव बच्चे के साथ बैठ नहीं पाते, वो घबरा जाते हैं, <laughs> उनका पहली उनका इंटरेक्शन कम होता है। तो इस माहौल को इक्वल करने के लिए कहीं ना कहीं हम लोगों ने किसी एक एपिसोड में बात की थी, और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो अनिल अग्रवाल जी आए हुए थे and we were talking with him.
Saint John's से
So can you recollect few points कि क्या इसमें से कैसे करके उन बच्चों के ऊपर हम लोग कैसे फोकस कर सकते हैं?
डेफिनेटली जो ये जो एज ग्रुप होते हैं, इस एज ग्रुप में समस्याएँ बहुत सारी ये आती है कि अचानक से जो है एक ऐसी जगह पे उनको जा जा मतलब डाल दिया जाता है जहाँ पे कुछ बच्चे तो होते हैं जो बहुत सोशल एक्टिव होते हैं, हाइपर एक्टिव होते हैं, तो वो माहौल में ढल जाते हैं। बट कुछ बच्चे होते हैं जो डिप्रेशन में आ जाते हैं, बहुत उनके लिए भी हमें लगता है कि नहीं बड़ों को ही स्ट्रेस होता है, ऐसा नहीं है, वो भी हाँ जी बिल्कुल, स्ट्रेस का कोई एज नहीं है, मैं भी ये बार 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 बोलती हूँ।
बच्चों को भी होता है।
तो जब हम सेंट जॉन स्कूल में गए थे तो हमने देखा था कि एक तो बच्चे जो है बहुत ज़्यादा फोकस्ड है कि किस तरीके से जो है उनके ऊपर एजुकेशन किस तरीके से उनको दिया जाए, क्लास में किस तरीके से बात कर रहे हैं, टीचर्स बहुत ज़रूरी है कि teacher into student ratio proper हो, बिकॉज किसी किसी स्कूल में जो है एक बच्चे भर दिए जाते हैं।
जी जी। बच्चे ज़्यादा भर दिए जाते हैं, साठ सत्तर बच्चे,
एग्जैक्टली, तो 60-70 बच्चों में या 50 बच्चों में अगर एक टीचर होता है तो कंसंट्रेट कैसे बढ़े, क्योंकि एग्जैक्टली, तो स्कूल्स में हम लोग जो ये डिफरेंट स्कूल्स में जा रहे हैं उसमें से हम देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है अलग-अलग स्कूल्स में जो है बच्चों को अटेंशन कैसे मिल रही है।
वो कंसंट्रेट कैसे कैसे करके और बच्चे को पिन पॉइंट नहीं कर पाते हैं। सही बात है।
तो बात बस उसी पे है कि किस तरीके से आप बच्चों के ग्रोथ के ऊपर वर्क कर रहे हैं।
बहुत सही बात आपने कही कि बच्चों के ग्रोथ के ऊपर वर्क करना। उसी तरीके से जो है हमने जब उसके बाद का पीरियड जो है, जो टीनेज में जब बच्चा पाँव रखने लगता है, उसकी अपनी कॉम्प्लेक्सिटीज होती हैं। वहाँ बच्चा जो होता है, पहले तो जब छोटा होता है तो बच्चा माँ बाप से बहुत आसानी से हर बात डिस्कस करता है, शेयर करता है, आके मम्मी से लिपट जाएगा, मम्मी आज ये हो गया, आज जानते हो एक बच्चे ने मुझे मारा, आज फलाने ने ये किया। लेकिन वही बच्चा धीमे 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 माता पिता से दूर होता चला जाता है। जैसे जैसे उसके स्कूल में दोस्त बढ़ते हैं, माता पिता से कहीं ना कहीं दोस्ती कम होती चली जाती है। और ये बढ़ते बढ़ते जब तक एडोलेसेंस में आते हैं तब तक माता पिता को उनके ज़िंदगी के बारे में कुछ पता ही नहीं होता। और यहाँ से शुरू होती है मेन प्रॉब्लम, क्योंकि आज के दिन में दोस्तों बहुत जल्दी ही बच्चे नशा पकड़ ले रहे हैं। ये सबसे खतरनाक बात है। बहुत ही छोटे-छोटे बच्चों के हाथ में सिगरेट देखा जाता है और ये इसीलिए होता है क्योंकि संगत जिसको कहते हैं। लेकिन हम ये नहीं सोचते कि जो संगत भी बना होगा, जिस बच्चे के साथ वो मिल रहे हो वो भी तो बच्चा है, उसको भी कहीं ना कहीं किसी ने देखा नहीं, किसी ने उसको आ, मेरे ख्याल से उसके ऊपर ख्याल ही नहीं किया, माता पिता के पास समय नहीं हो पाता है। और यहाँ पे कहीं बच्चा अकेलेपन में हाथ गलत तरफ बढ़ा देता है, उसकी दिशा बदल जाती है। शिमुल, कितना जरूरी है आज के दिन में कि माता पिता जो हैं बच्चों के साथ ये इंटरेक्शंस करते हैं, लेकिन उनकी रोजमर्रा की जिंदगी को मॉनिटर करना कितना आवश्यक हो चुका है।
शुभांकर जी, मैं आपको इसी कॉन्टेक्स्ट में जो है मुझे याद आ रहा है जब राहुल जी हमारे पास आए थे साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से।
जी जी।
सो, अगर मैं एक केस जो मुझे बहुत हाल ही में एक सुनने को मिला है, टीन एज ग्रुप है, जैसे आजकल सोसाइटीज़ है, तो सोसाइटीज़ में जो है जब टीन एज के एज ग्रुप के एक थर्टीन टू सिक्सटीन के एज ग्रुप के एक बच्चों जो है आजकल इंस्टाग्राम, फेसबुक उनके लिए तो आम ज़िंदगी है। आई थिंक पेरेंट्स से ज़्यादा वो उसमें एक्टिव रहते हैं।
जी।
तो जैसे हमें सुनने को मिला था कि उसी में जो है ग्रुप में जो है ऐसी कुछ साइबर क्राइम के शिकार हुए कुछ बच्चे जो पेरेंट्स को पता भी नहीं है। सो, हमें like I am also a parent, but I think हमें uh, कब हाँ बोलना है कब ना बोलना है, we are also not clear. हम हर चीज़ में बच्चों को खुश करने के लिए जो है हम हाँ बोल देते हैं, but we should also know कि कहाँ पे जाके एक नो भी बोलना चाहिए।
सही बात है।
So it is very very important कि एज अ पेरेंट आप अपने बच्चों के डेली एक्टिविटीज़ में क्या आप नज़र रख रहे हैं?
बिल्कुल सही बात।
सो साइबर क्राइम के through I think that was an episode जो हमारे लिए भी जो है एक आई ओपनर था कि हम ज़रूर चेक करें कि हमने अपने बच्चों के हाथ में जो मोबाइल दिया है, जो टैब दिया है, उसमें वो क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल। और यही बात शायद वो गुरुकुल में जाके जब हम लोगों ने कल्पना मैम से बात की थी तो उन्होंने भी शायद इस बात पर स्ट्रेस किया था। वन उन्होंने तो शायद एक इंसिडेंस तक बताया था कि कोई बच्चे से फोन ले लिया गया था तो बच्चा एकदम से बेहोशी, तो मतलब बच्चा इतना ज्यादा फोन के ऊपर डिपेंडेंट है, एक AI.
Exactly. बेहोश हो गया था। I think he was addicted to PUBG if I remember.
हाँ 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 हाँ।
And Kalpana ma'am जो कि गुरुकुल की प्रिंसिपल है, उन्होंने जो है she is a wonderful lady and I think as a principal हर एक बच्चे पे ऊपर किस तरीके से अटेंशन देते हैं, I think हम लोगों ने बहुत अच्छे से उनसे जाना।
जी बिल्कुल सही बात है। और ये एक बहुत बड़ी समस्या ये भी सामने आई थी। आगे बढ़ते हैं शिमोल, और थोड़ी सी बात आते हैं कि हम लोगों ने करियर्स, मेडिकल, इंजीनियरिंग, लॉ, इन सबको कवर किया।
हाँ, और उसके साथ साथ जो है प्रतीक हीरा जी को भी हम नहीं भूलेंगे।
प्रतीक जी हम कैसे भूल सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। Prateek ji was the person जिन्होंने हमें टूरिज्म इंडस्ट्री के साथ रूबरू कराया और उन्होंने एक्चुअली बताया कि skill development, vocational courses, इसके विषय में उन्होंने डिटेल्स बताई कि आखिर आने वाले समय में वोकेशनल कोर्सेज कितनी जगह घेरने वाली हैं आपके करियर में, और वो वोकेशनल कोर्सेज कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट में।
Vocational courses,
और देखा जाए तो लोगों के साथ जो हम एक इंटरेक्शन भी करते हैं, एक प्रोफेशनल इंटरेक्शन करते हैं, उसके लिए स्किल डेवलपमेंट जो प्रोग्राम्स होते हैं वो कितनी ज़रूरी होती हैं। सॉफ्ट स्किल्स के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी बातें की थी और सॉफ्ट स्किल्स को लेके जब चलते हैं तो आज के दिन में वाकई ये बहुत बड़ी कमी दिखाई देती है।
exactly.
साथ में खाना खाने बैठते हैं तो हमें ये नहीं पता होता फोक के साथ में होना चाहिए, स्पून के साथ में होना चाहिए। जो बेसिक एटिकेट्स थे वो सारी चीजें बहुत जल्दी चेंज हो रही हैं। बदलाव अच्छा है, लेकिन बदलाव तब अच्छा है जब वो बदलाव आप में कुछ डेवलपमेंट ला रहा है, आपको किसी प्रगति की तरफ ले जा रहा है। लेकिन अगर प्रगति रुकती है तो बदलाव अच्छा नहीं है, उस बदलाव को उस समय रोक देना चाहिए। तो शिमुल, आगे अगर हम बढ़ें तो प्रतीक जी के जब मेंशन करते हैं, हमें याद है कि हम लोग इसी चीज को सिलसिले में बढ़ते हुए हमने आर्मी के बारे में बात की थी। आर्म फोर्सेस में जो बच्चों को जो इंटरेस्ट जो अचानक हम लोगों ने बढ़ता हुआ देखा, एक कॉलेज में गए थे जहां पे हम लोगों ने मेजॉरिटी में देखा कि बच्चियां, उन्होंने हाथ उठाया कि हम लोग NDA ज्वाइन करना चाहते हैं।
Exactly. गर्ल्स ने हाथ उठाया तो हम लोग एनडी एकेडमी से भी लेके आए थे एंड आई थिंक उन्होंने बहुत अच्छे से गर्ल्स के entrance test and eligibility and उसके ऊपर भी बहुत अच्छे से हमें बात की।
जी।
तो I think Shubhankar जी अगर नेगेटिव चीज़ों की बात करेंगे बट पॉजिटिव चीज़ें भी हमें बहुत सारी देखने को मिली।
जी।
फॉर एग्जांपल अगर हम लोग uh, हम लोगों ने फेयर्स भी काफ़ी सारे करियर फेयर्स भी अटेंड किए जहाँ पे हम लोग माउंट कार्मेल कॉलेज में भी गए एंड हम लोग सेंट फिडलिस में भी गए एंड हम लोगों ने वहाँ पे देखा कि किस तरीके से मतलब एक uh, आज के ज़माने में आज के डेट में जो है इलेवन ट्वेल्थ का जो बच्चे हैं वो लोगो डिज़ाइनिंग के ऊपर भी कंपटीशन कर रहे हैं एंड जो ये गेम्स के ऊपर आजकल जो हम मम्मियाँ जो है actually yes and actually हम ये मम्मियाँ जो है, हम मम्मियाँ जो हमेशा मना करते रहते हैं कि नहीं गेम नहीं खेलना, गेम नहीं खेलना, बट उसको भी उन्होंने जो है एक कंपटीशन के रूप में डाल दिया था।
<laughs> जी जी। बिल्कुल। उनके यहाँ कोई एक, एक ऑनलाइन इवेंट चल रहा था, Bliss, if I am not wrong,
तो it was एग्जैक्टली
और कितना अच्छे तरीके से वो था actual democracy for the student by the student. तो ये जो एक चीज होती है बच्चों में शुरू से अगर डाल दी जाए कि देखिए कहीं ना कहीं आप खुद की चीजें अगर खुद डेवलप कर सकते हैं, आपके जो नए आइडियाज हैं उसको प्रैक्टिस करने की अगर आप में कैपेसिटी है, आप में ओडेसिटी है, तो speak it out, then you should be trying it. और इसी प्रकार के कई इवेंट्स को कवर करते हुए अगर हमें अगर याद हो, हम लोगों ने कुछ ऐसे जगह पे हम लोगों ने कवर किया जिसका कोई स्पेशली schoolsessions की बात करूं, उसमें से एक कॉलेज का नाम लिए बगैर मैं नहीं रह सकता, वो था जवाहर नवोदय विद्यालय।
एग्जैक्टली
मैं इस बात का मेंशन जरूर करूंगा, शायद ये हम लोगों ने किसी एपिसोड में कवर नहीं किया था, लेकिन बहुत जल्दी हम कवर करना चाहेंगे। ऐसे कुछ स्कूल्स को और ज़्यादा तरीके से सामने आना चाहिए। ये वो स्कूल्स हैं जहाँ पे जो आ, आ, जो एक मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास, या यहाँ तक कि मैं कहूँ कि लोअर क्लास, जिनके पास बिल्कुल जो वो लोग जो बिल्कुल पैसे से वंचित हैं, उनके बच्चों के करियर पर वो पूरी तरीके से ध्यान देते हैं और बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से देते हैं। मुझे बड़ा अफसोस होता है जब मैं गरीबों के बच्चों को देखता हूँ और कहते हैं कि नहीं, ये आज मेरा बच्चा इसलिए नहीं पढ़ पा रहा है क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है। यहाँ तक कि सोचिए, हम लोगों ने उनको बताना तक जरूरी नहीं समझा, हम लोगों तक ये बात तक नहीं पहुंचा पाते हैं कि नहीं, हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे गवर्नमेंट रन इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि उनको हेल्प कर सकती हैं। ऐसे कई संस्थाएं हैं जो शिक्षा के ऊपर, गरीब बच्चों की शिक्षाओं शिक्षा के ऊपर विशेषकर वो लोग काम करते हैं। कितना अच्छा लगता है जब वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे आपने देखा कि मेस में एक साथ खाना भी खा रहे हैं, उनके रहने के भी पूरी व्यवस्था थी।
exactly. And उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स को अगर हम याद करें so that was wonderful.
That was wonderful, that was wonderful, even their English communication was too good.
या या एग्जैक्टली।
तो क्यों नहीं, क्यों हम लोग इस तरीके की इंस्टीट्यूशंस को बढ़ावा नहीं दे रहे, क्यों इसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, क्यों लोगों तक इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच रही है? ये एक बहुत बड़ी समस्या है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसके ऊपर शायद अगले कुछ एपिसोड्स में हम लोग ध्यान केंद्रित करेंगे।
डेफिनेटली यही तो करियर काउच का हम लोग का विजन है कि हम लोग जो है हर एक छोटे से छोटे शहर तक पहुंचे, गांव तक पहुंचे और वहां के जो उभरते जो सितारे हैं उनको हम लोगों तक पहुंचाएं।
उद्देश्य है, बिल्कुल सही बात है।
तो इसी के साथ चलते चलते जो है हम एक और आपको याद दिलाएंगे कि हम लोग बहुत हाल ही में इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल में गए थे, जहाँ पे हम लोग Lucknow international public school में गए थे, जहाँ हम अनुराग त्रिपाठी सर से मिले एंड I think उन्होंने बहुत अच्छे से हमें सीबीएसई पैटर्न ऑफ स्टडी के बारे में हमें समझाया था।
हाँ, right, Lucknow international public school. जी ji जी जी, उन्होंने इस बारे में बहुत अच्छी बात की थी and thanks to Mandvi ma'am.
आ, हमें याद है वहाँ पे एक इवेंट उस समय चल रहा था जिस समय हम लोग पहुँचे थे। देखिए, कोरोना के टाइम पे एक इवेंट को ऑर्गेनाइज करना, वो भी बच्चों के द्वारा, और इतनी खूबसूरती से उन्होंने ऑर्गेनाइज किया।
और बहुत ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से ऑर्गेनाइज करना।
उन्होंने बच्चों को पूरा, they had given them open platform to perform, उन्होंने प्रोग्राम को डिजाइन किया था, टीचर्स ने सिर्फ पीछे से मॉनिटर किया। इस प्रकार के जो कार्यक्रम आते हैं, बहुत खुशी होती है मुझे कार्यक्रम देख के। और एल आई पी एस की अगर मैं बात करूं तो वहाँ पे हम लोगों ने हर्ष जी से बात की थी जो एन सी ई आर टी, अ, को चेयर करते हैं, और उन्होंने बताया था कि जो सिलेबस डिज़ाइन है वो किस प्रकार से डेवलप हो रही है, वो किस प्रकार से इवॉल्व हो रही है।
हाँ जी।
जैसे जैसे एजुकेशन आगे बढ़ता जा रहा है, हमारा मानना यह है कि कोर्स स्ट्रक्चर को, सिलेबस को, उसको भी कहीं ना कहीं इवोल्यूशन के तहत गुजरना पड़ेगा।
And we came to know about the no bag policy also.
development, बिल्कुल बिल्कुल, जो नो बैग्स डे जो किया जा रहा है वो एक बड़ा ही मेरे ख्याल से काबिल तारीफ चीज़ है। नो बैग्स डे अलाउ करता है कि एक छोटे बच्चों के लेवल से ही बच्चों को कुछ ना कुछ, जिसको कहते हैं ना कि वर्क एक्सपीरियंस दिया जाए, उनको कुछ करने को दिया जाए, कुछ क्रिएटिविटी हो, वो पेचकस पकड़ना सीखें, वो exactly
I think school में वो हाँ carpentry work and painting work everything. I think 2002 में 22 में मैं डेफिनेटली मैं बहुत ज़्यादा
exactly. तो कहीं ऐसा तो नहीं कह रहे कि हम लोग कोई अच्छा हस्बैंड बनने की शिक्षा दे रहे हैं कि घर पे रह रहे हो, अगर if you are you can be good husband, आप खुद करिए, बाहर से मैकेनिक नहीं बुलाने की जरूरत पड़ेगी। या आप चाहते हैं कि आपकी बेटी जो है बहुत अच्छी कुक बनना चाहे, but jokes apart,
but jokes apart that should be I think ये हमें एडुकेशन अगर इस तरीके से मिले तो आई थिंक uh, आगे चल के किसी को भी प्रॉब्लम ना हो।
actually, actually बिल्कुल सही बात है। शिमुल, आखिरी प्रश्न और बहुत इंपॉर्टेंट, ये सब तो हुआ जो 2021 में था, 2022 में हम क्या देखने वाले हैं? करियर्स की इतनी ज्यादा चीजें तुमने कवर कर डाली, तो कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि we will be running out of the topics in 2022?
मैं आपको बता दूँ करियर चॉइसेस कभी ख़त्म नहीं होती है। इतनी वैरायटी है जो हम अभी तक एक्सप्लोर भी नहीं कर पाए। इतने इंजीनियरिंग में ही इतने सारे आपके पास ऑप्शंस है जो हमें पता भी नहीं है आज के डेट में। तो आई थिंक हमारे पास जो ये 2022 हम स्टार्ट करने वाले एकदम प्रीपरेटरी से कि किस तरीके से जो है स्कूलिंग होनी चाहिए, प्रीपरेटरी स्कूलिंग में कैसी जानी चाहिए and followed by other different courses too.
तो शिमुल, हम लोग 2022 को वेलकम करते हैं और मैं यानी शुभांकर भट्टाचार्य और शिमुल आप सबसे मुलाकात करते हैं 2022 में। तो once again wish you very merry Christmas and a happy new year.
2020 पे happy New year.
तो दोस्तों, ये थी शिमुल बासु राय और शुभांकर भट्टाचार्य यानी मैं। तो हम लोगों ने आज बात की कि करियर काउच किस प्रकार से प्रतिबद्ध है आप तक करियर ऑप्शंस को पहुंचाने के लिए, और प्रतिबद्ध है कि हम स्टूडेंट्स की लाइफ को थोड़ा आसान कर सकें, उनकी चुनौतियों को झेलने की ताकत हम उनको दे सकें, वो अपना विजन आने वाले समय में वो क्लियरली देख सकें किस लाइन को चयन करना है, उस लाइन के प्रति कैसे करके तैयारी करनी है, जिस करियर ऑप्शन को भी लें उसके प्रति सजग रहें, पता रहे कि आगे की जो चुनौतियां हैं उसको हम लोग टकराएंगे कैसे, उससे हम भिड़ेंगे कैसे और जीतेंगे कैसे। आप अपने भविष्य में सफल हों, इसी कामना के साथ हम 2021 को खत्म करते हैं और बहुत जल्दी हम मिलेंगे 2022 में। So we wish you very merry Christmas and a happy new year. Goodbye, take care.